प्रिये मित्रों, जैसा कि आज फिर हम आ गए हैं एक नई वीडियो के साथ में, एक बार पहले हमने बताया था कि लोकों की एर कंडिशनिंग कैसे ऑपरेट कर सकते हैं, कैसे चला सकते हैं, कैसे काम करता हैं, लेकिन आज हम बताने वाले हैं आपको कि उसके अंदर कौन-कौन से controlling parts लगे होते हैं, और इसे कैसे operate कर सकते हैं, इसके साथ में दिखाएंगे कि duct कहा लगा होता है, हवा कहां से आती है, और कहां से release होती है, इन सब चीजों के बारे में एक-एक करके बात कर लेते हैं, सबसे पहले अगर बात करें, तो इस जगे से हवा सक करता है, filter से होते फिर evaporator में touch करते हुए, ठंडा करते हुए, इस जगे से वापस आ जाती है, ये तो थी बात air circulation की, controlling panel के बारे में हमने पढ़ा रखा है पहले से, अगर आप नहीं देखे हैं वीडियो तो वहाँ पे जाके playlist में हमारे जाके देख सकते हैं, वहाँ पे एक से एक अच्छी से अच्छी नई नई वीडियो आपको मिलती रहेगी, knowledgeable वीडियो जो की आपके बहुत काम आने वाली हैं, अगर आप इसके बारे में देखे हैं, जानते हैं लोग को air conditioning कैसे काम करता है, तो आप comment box में message जरूर कीजिएगा, और 3 phase AC पे अगर आपने काम किया है, 3 phase supply पे आपने के वीडियो बना के दे देंगे आपको, तभी आज सिर्फ बताते हैं कि हमारा ये control panel कैसे, control panel कैसे काम करता है, और इसमें जो safety devices लगी है, वो कैसे कैसे काम करती है, ये हमारी main supply जो की हमारे AC control panel, control unit में इंटर करती है, यहां से हमारी 3 phase supply इंटर करती है, 3 phase supply हमारी सबसे पहले MCB में जाती है, MCB से ये जो हमारी MPCB लगी हुई है, ये भी MPCB है, ये भी MPCB है, ये MCB है, तो इन में सम्में पहले ऐसे ही हम connection को parallel में दे देते हैं, कहाँ supply इंटर करती है, बगल में इसके control जो पतली वायरे दिख रही है, ये control करने के लिए लगी हुई है, यहां से supply हमा हमारा जो 415 वोल्ट हमारे ये जो ट्रांसफार्मर है, ये 415 लेके और हमारा क्या है, 220 बोल्ट में convert कर देता है, अब एक बात और कर लेते हैं, ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है, control panel में किसी-किसी में 110 voltage पर काम करता है किसी-किसी में 220 voltage पर काम करता है जो old model के हैं वो 220 पर काम करते हैं पुरा control circuit इसमें आपका 110 voltage पर पूरी circuit काम करेगी तो MPCB यह सारी लगी हुई हैं यह MCB लगी हुई हैं एक हमारा सबसे पहला blower fan motor के लिए हैं फिर हमारा ये condenser fan motor के लिए है, ये हमारा compressor fan motor के लिए है, और ये हमारा heater के लिए लगा हुआ, ये हमारे contactors लगे हुई है, ये हमारा timer लगा हुआ है, ये हमारा control unit है, यहाँ से सारा detail मिल लेगा, और यहाँ से coupler जो लगे नहीं है उपर, ये हमारे contactors supply जो है, यहाँ पर उपर हाँके पार हमारे लगे हुए हैं एक कपलर क्या है कि हमारा सिर्धा nuclear निकल जाता है चाल मारें जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर और पर पर बार्वुख्स की बारेwww पढ़ाए है और फिरसी बार जनरली बता देंगे जल पाउबर सप्ललर में गया है और दूसरे तो यह हमारा चला गया आपना देगए पर चन्ट्रोलं पितलाईIP तो ऑवर सप्लाई के लिए आने कि पाउबर सप्लाई देने के लिए चला गया इसमे में हम यहां से यहां ऊपर डी यह से रिसेट कर आने कि हमारे इसी नहीं चलना है एक बार रिसेट करके चला सकते हैं इसको इतनी चीजे थी अगर आपको समझ में आई है तो अची बात है नहीं समझ में आई जो चीज तो कमेंट कीजिए अगर आप देखें इसके बारे में तो एक बार कमेंट रूट कीजिएगा अपना ना करने में कोई दिक्कत नहीं है, आप एक नमबर पे करेंगे तो शिर्फ आपका ब्लोवर चलेगा, दो नमबर ऐखेंगे, तो यह आपका कूलिंग चलेगा, और तिन नमबर पे करेंगे, तो आपका खीटर चलेगा, ऐसा यह आपरेंटिक सिस्टम है आशा करतों दोस्ट आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक कर देगा चैनल तो सब्सक्राइब कर देगा ताकि ऐसे वीडियो आपको लगातार बार बार हजार बार मिलती रहे जैन दोस्तों बंदे मातर में